नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। बता दें आपको कि nrc और caa अगर दोनों को देखकर यहाँ पर बताया जाए तो जिस तरह से नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, अब ऐसा लग रहा है कि nrc के मुद्दे पर हो रहे प्रदर्शन से शायद बीजेपी जो है वो डरी हुई है और इसके साथ ही पीछे हट सकती है मोदी सरकार। इस तरह की संभावनाएं बताई जा रही हैं। बता दें आपको कि जिस तरह से nrc मुद्दे को लेकर असम में nrc हुआ और उसके बाद नागरिकता कानून आया, तो इससे असम में जो विरोध प्रदर्शन हो रहा था, देखिए caa को लेकर विरोध प्रदर्शन कई जगहों पर हो रहा है, लेकिन इसके मायने और इसके मुद्दे अलग-अलग हैं, क्योंकि यहाँ पर नागरिकता संशोधन कानून को अगर असम की बात की जाए तो असम में इसलिए विरोध हो रहा है क्योंकि वहाँ पर nrc लागू किया गया और nrc में 19 लाख लोग जो है वो nrc की लिस्ट में शामिल नहीं हैं। और ऐसे में असम में आ, कहा जा रहा है कि लगभग 11 लाख नागरिक जो है वो हिंदू आ, हिंदू है और ऐसे में अगर नागरिकता कानून आता है तो फिर से वो जो ग्यारह लाख, जो 19 लाख लोग nrc में शामिल नहीं हुए हैं, उनमें से जो 11 लाख है वो फिर से उन्हें नागरिकता मिल जाएगी और वो यहीं रहेंगे। ये है असम की चिंता। वहीं और जगहों पर विरोध प्रदर्शन हो रहा है। विरोध प्रदर्शन और जगहों पर इसलिए भी हो रहा है क्योंकि यहाँ पर गैर गैर मुस्लिम को लिया गया है और इस वजह से कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन हो रहा है कि ये संविधान के खिलाफ है, यहाँ पर धर्म के धर्म को फोकस किया गया है, इसको लेकर भी नागरिकता संशोधन कानून पर विरोध हो रहा है। अब अगर बात करें कि जो संकेत मिले हैं, जिस तरह से पीएम मोदी ने अपने रैली में जिस तरह से भाषण दिया है और caa यानी कि नागरिकता संशोधन कानून को लेकर बोला है कि नागरिकता संशोधन कानून जो है वो एक तरह से ना जो शरणार्थी हैं, अल्पसंख्यक में जो शरणार्थी आए हुए हैं उनको नागरिकता दी जाएगी। तो वहीं यहाँ पर यह भी संकेत में दिया है, जिस तरह से नरेंद्र मोदी ने कहा कि हमारी सरकार में nrc को लेकर कोई बात या कोई चर्चा अभी तक नहीं हुई है, कोई भी चर्चा अभी नहीं हुआ है, इस पर विचार नहीं हुआ है हमारे सरकार में। लेकिन अगर बात करें और इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि nrc असम में हुआ, सुप्रीम कोर्ट के कहने पर असम में nrc हुआ, लेकिन अभी तक हमारे सरकार में ये जो सी ए nrc को लेकर बातें होनी है वो अभी तक चर्चा नहीं हुई है। यानी कि ये संकेत दिए जा रहे हैं। अगर अगर बात करें कि बीजेपी के और जो नेता हैं, जिनमें से अगर गृह मंत्री अमित शाह की बात करें तो उन्होंने कहा था कि nrc होगा और अब जो पीएम मोदी कह रहे हैं कि nrc को लेकर अभी तक कोई भी चर्चा नहीं हुआ है हमारे सरकार में, तो इस बात को लेकर ये संकेत माना जा सकता है कि हो सकता है कि अब जो है बीजेपी nrc पर विचार विमर्श करेगी और nrc शायद ही देश में लागू हो। खैर, आपको क्या लगता है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं और आगे तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।